I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bank.
आज का मुद्दा मुद्दा तो देखा जाए और रेज तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था, लेकिन फिर भी कुछ लोग इंतज़ार कर रहे थे कि जो इंस्टीट्यूशन है अपने आप समझ में आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। मेरी वीडियो में चाहता हूँ कि जितना ज़्यादा शेयर हो उतना ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा और स्पेसिफिकली उन उन इंस्टीट्यूशंस के उन उन लोगों तक जाए जो रिस्पॉन्सिबल हैं और जिनके पास वो अथॉरिटी है, जो पावर है, जो चेंज ला सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप किसी स्कूल, किसी कॉलेज में शेयर करते हैं और किसी ऐसे पद के आदमी के पास पहुँचे जिसके पास ये पावर हो कि उन चीज़ों में सुधार ला के लोगों को राहत दी जा सके, ऐसा वो काम कर सके। आप सबको पता है कि रिसेशन CORONA के चक्कर में सिर्फ india में नहीं, पूरी दुनिया में है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ध्यान रखने वाली बात यह है कि स्कूल कॉलेजेस ये बोल के फ़ीस की डिमांड लगातार कर रहे हैं और कमी भी नहीं कर रहे हैं और ये भी नहीं कह रहे कि आप आराम से दीजिए, बाद में दीजिए, अभी मत दीजिए, आधा दीजिए, सिर्फ ट्यूशन फीस दीजिए, कुछ नहीं, पूरा ले रहे हैं। मेरे पास एक स्कूल का आ, फीस चार्ट भी है। स्पेसिफिकली मैं नाम लेके अभी नहीं बताऊंगा, किसी और वीडियो में आऊँगा मैं, अगर इस वीडियो का असर नहीं दिखा और वो आ, हिंट दे दूँ कि वो Lucknow का स्कूल है और उसके नाम में भी Lucknow है तो वो समझ जाए। दूसरी चीज़ ये कि उसने अगर उस पर्टिकुलर स्कूल की बात करें तो tuition fees, computer fees, library fees, annual due fifty percent, और अगर ना दे पाए कोई पेरेंट्स तो बच्चे का नाम काट भी दिया जाएगा, ये भी उस चार्ट में लिखा है। और उस वक्त अगर एडमिशन कराना हो नाम कटने के बाद तो कराने का चार सौ रुपये अलग से, और तमाम चीज़ें जो लेट फीस भी होती है, सब कुछ, हर एक चीज़ चार्ज की जैसे जो रेगुलर डेज में होता रहता है। जैसे CORONA कभी आया नहीं, तंगी कभी आई नहीं, और सब कुछ नॉर्मल है और हम आराम से चार्ज कर सकते हैं, वैसा माहौल क्रिएट किया गया। स्कूल्स और जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं वो अपने आप को कहते हैं कि हम नॉन प्रॉफिट हैं, हम फ़ायदा करने के लिए ये सब नहीं करते, हमारा ये बिजनेस नहीं है, ये कहते हैं, उसके अंडर में ही खोलते हैं। लेकिन देखा जाए आज की डेट में हर स्कूल और हर कॉलेज की यही कहानी है कि अगर आपके पास, आपके बच्चे के पास पैसा है तो उसको सीट भी मिल जाती है वो, और अगर आपके बच्चे ने एडमिशन ले लिया तो हर छोटे छोटे बात पे किसी ना किसी तरीके से इधर से उधर से पैसा ले लेते हैं। और क्या क्वालिटी देते हैं अब ये तो वही पर्टिकुलर स्कूल ही बताए या वो कॉलेज बताए। ये मेरा वीडियो किसी पेरेंट्स के लिए नहीं है, ये उन स्कूल्स की अथॉरिटीज़ के लिए जो वो ये समझने की कोशिश करें कि इस रिसेशन में अगर आपको पैसे की ज़रूरत है तो आप पैसा कहाँ से ले रहे हैं। बच्चों के पेरेंट्स से, उनकी तो नौकरियाँ ही चली गई हैं, करोड़ों की तादाद में तो नौकरियाँ चली गई।
और जिसकी सैलरी मिल भी रही है तो दो महीने पे, तीन महीने पे एक बार मिल रही है। किसी की मिल भी रही है रेगुलरली तो आधी मिल रही है, तो उसमें वो घर का खर्च चलाए या बच्चे की फ़ीस पे करे। बजाय इसके कि आपको ये समझना चाहिए कि हम आधा चार्ज कर लें, प्रो राटा बेसिस पे ले लें, कुछ समय की लीनियंसी दे दें, सिर्फ ट्यूशन फीस ले लें, बहुत बड़ी रियायत हो जाती। लेकिन आप लाइब्रेरी फीस, कंप्यूटर फीस ले रहे हैं और निकाल देने की धमकी भी अलग दे रहे हैं बच्चों को। ये तो अब अगर मैं अगली वीडियो में स्कूलों के लिस्ट के साथ और जो पेरेंट्स की मेरे पास कंप्लेन आई है उनके नाम के साथ, स्कूल के पर्टिकुलर नाम के साथ मैं आऊँ और प्रूफ दिखाऊँ कि ये लोग ऐसा कर रहे हैं, और ड्यूरेशन जो है स्टडी आवर्स वो भी आठ आठ घंटे हैं, जबकि सरकार की स्ट्रिक्ट गाइडलाइन है कि क्लास एट्थ तक के बच्चों की डेढ़ घंटा होगी और उसके बाद नाइन से ट्वेल्थ की तीन घंटा, लेकिन कई जगह ये फॉलो नहीं किया जा रहा है। तो आप तो कानून भी तोड़ रहे हैं, सरकार की बात भी नहीं मान रहे, पेरेंट्स के ऊपर भी बर्डन बना रहे हैं, और हर तरह से ये कह के पैसा लिया जा रहा है कि हमें फर्दर स्टाफ को पैसा देना है। मुझे क्या कोई स्कूल कॉलेज का रिप्रेजेंटेटिव अगर देख रहा हो, कोई टीचर, कोई प्रिंसिपल, कोई एडमिन, कोई भी, तो क्या वो मुझे ये बता सकता है कि जितने भी टीचर्स अपना टाइम दे रहे हैं बच्चों को पढ़ाने के लिए ऑनलाइन, तो उनके इंफ्रास्ट्रक्चर का पैसा कौन उठा रहा है? जो इंटरनेट के चार्जेस लगते हैं वो कौन देता है? वो लैपटॉप टीचर अपना यूज़ करे, इंटरनेट टीचर अपना यूज़ करे, बिजली का बिल वो टीचर दे, सैलरी इसको आधी मिल रही है और कभी-कभी नहीं भी मिल रही है, ठीक। आठ आठ घंटे बच्चों को पढ़ाया जा रहा है अगर, तो स्क्रीन के सामने आके तो आँख ऐसे भी ख़राब हो जाएगी इतना देर तक। ऊपर से कहीं कहीं जगह तो असेंबलियाँ हो रही हैं, मतलब आप वीडियो कॉल पे असेंबली करा रहे हैं, असेंबली उसकी क्या ज़रूरत है, प्रेयर करा रहे हैं, इसकी क्या ज़रूरत है? आपको थोड़ा क्रिएटिव, मतलब हम लोग जितना ऑर्थोडॉक्स माइंडसेट लेके चल रहे हैं और जो ट्रेडिशनल टीचिंग पे आ रहे हैं, हम लोग मॉडर्न टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए मॉडर्न तरीकों में भी हम वही ट्रेडिशनल और ऑर्थोडॉक्स और हर वो चीज़ कर रहे हैं जो यूजलेस है। मुझे कोई दुनिया का स्कूल का कॉलेज का दुनिया छोड़ो, अगर ये वीडियो मेरे सिर्फ india में ही है तो india को मैं टारगेट करना चाहता हूँ, मुझे मेरे देश से मतलब है। अगर ये समझ जाए और ग्रो कर जाए तो बहुत अच्छी बात है कि कितने स्कूलों ने वो पढ़ाना शुरू किया है जो फ्यूचर की डिमांड है। क्या कहीं एआई पढ़ाई जाती है, क्या कहीं डिजिटल मार्केटिंग पढ़ाई जाती है स्कूल में, क्या कहीं नेटवर्क मार्केटिंग पढ़ाई जाती है, क्या कहीं सोशल मीडिया मार्केटिंग पढ़ाई जाती है? कोई ऐसी चीज़ पढ़ाई जा रही है जो भविष्य में उसके स्किल सेट की डिमांड है? मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कि फाइंड एक्स वाले क्वेश्चन कब तक काम आएंगे, क्योंकि मेरे काम तो नहीं आया वो। और बहुत लोग ट्रेडिशनल एजुकेशन सिस्टम के शिकार हैं, जिसका वो लोग कुछ कर नहीं सकते जो पढ़ के निकल चुके हैं। लेकिन अगर किसी की आवाज़ उठाने से इसमें चेंज आए तो बहुत ज़रूरी है। मेरी वीडियो सिर्फ इतनी ही है, मैं किसी को वो लेक्चर नहीं देना चाहता कि आप क्या चेंजेस लाइए, बस मैं इतना कहना चाहता हूँ थोड़ा मोरालिटी दिखाइए। बच्चों के पेरेंट्स से इतनी फ़ीस मत चार्ज करिए। स्पेसिफिकली सरकार के द्वारा ये भी कहा गया था कि जब तक लॉकडाउन है तब तक सिर्फ ट्यूशन फीस चार्ज होगी, जो कि बहुत कम होती है।
आ, बड़ा हिस्सा होता है, लेकिन अगर बाकी के फालतू चार्जेस हटा दें आ, तो कम हो जाता है और पेरेंट्स को उतना बड़ा बर्डन नहीं आता जितना आ, बाकी सबको एक साथ मिलाने के बाद आता है। सरकार ने ये कहा था, आपको नहीं पता तो मैं स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। दूसरी चीज़ सरकार ने ये कही थी कि कहा तो था हमने लॉकडाउन तक, लेकिन लॉकडाउन के बाद भी वो चीज़ वैलिड है। तो इस बात का भी स्कूल्स ध्यान रखें कि फ़ीस कितनी लेनी है। स्कूल आवर्स के बारे में मैंने दिखा दिया, डेढ़ घंटा एट तक के लिए और नाइन से ट्वेल्व के लिए तीन घंटा, इससे ज़्यादा एक्सीड ना करें। मेरा सिर्फ इतना ही तो सजेशन है, और आपके लिए भी अच्छा है, टीचर्स के लिए भी अच्छा है कि दोनों में से किसी पार्टी पर बर्डन नहीं पड़ेगा। खैर अगर कोई मेरी वीडियो देख रहा है, मैं चाहता हूँ वो शेयर करे, आप नहीं तो आपके किसी रिलेटिव की हेल्प हो जाएगी। आ, कोई ना कोई स्टेप ऐसा होता है जो किसी ना किसी के काम आ जाता है, तो आप अपना योगदान दीजिए वीडियो को शेयर करके। जय हिंद, वंदे मातरम।
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando.